कर दो को एंवाद के बार चानल पो निसमें करेंussa Jim रोग से जरी सिदर फूरती आपमें सिफ बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि दिज कहूँ सी बारे स्याव कि मैं जो क्रीम आपको रिक्रेंट कर रही हूं वह कई बार अफॉर्डिबल नहीं होती है थोड़ी सी कॉस्ट्ली होती है तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं एक ऐसा वीडियो बनाती हूं जिसमें मैं आपको डे क्रीम्स फर आल स्किन टाइप नाइट क्रीम फर आल स्किन इसके लिए मैंने सिर्फ एक ब्रांड पकड़ा और उसकी और मैंने सारी क्रीम्स मंग वा ली है और एक चीज़ मैं आपको क्लिया करना चाहूंगी सारी क्रीम्स एक ही ब्रांड की है तो यह बिल्कुल भी मत सोचेगा कि यह जो वीडियो है यह स्पॉंसर्ड है, यह 200 है इन में से बहुत सी क्रीम्स का जो प्रिंट रेट है वो 200 से ज्यादा भी है लेकिन मैंने ये सारी क्रीम्स purple.com से खरीदी है और purple.com में हमेशा ही बहुत जादा डिसकाउंट होता है इसलिए मुझे सारी क्रीम्स 170 और 175 रुपीज के अरॉंट पड़ी है तो चलिए अभी वन बाई वन में आपको सारी क्रीम्स दिखाती हूँ पहले से ही उनके सकिन ड्राइ है और विंटर्स की वज़े से उनके सकिन और भी ज्यादा ड्राइ होती जा रही है तो ऐसे में आपके लिए एक अच्छी नाइप क्रीम्स बहुत ज़्यादा जरूरी है तो इसलिए मैं आपके साथ में शेर कर रही हूँ ये good vibes की wheat germ night क्रीम और यह सच में बहुत ज्यादा नौरिशिंग नाइट क्रीम है मैंने खुद नहीं से अपलाई करके देखा मेरे स्किन ऑईली है बट स्टिल मैंने दो देने से अपलाई करके देखा और मुझे बिल्कुल भी और नहीं लगा और एक चीज में आपको बुलने चाहूंग बट स्किन के लिए रिकमेंड कर रही हूं जब हम इसे अपने फेस पर लगाती है तो यह स्किन में कहीं डिसॉल्व हो जाती है बिल्कुल गायब सी हो जाती है फॉर फ्यू सेकंड्स आपको लगेगा कि यह थोड़ी सी चिपचिपी है लेकिन थोड़ी देर बाद ही यह स् समर्स में भी एज नाइट क्रीम बहुत अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं मैं इसे ड्राय स्किन के लिए क्यों रिकमेंड कर रही हूं कि हो सकता है अभी मेरे स्किन विंटर्स की वज़े से उतनी ज्यादा ओली नहीं लेकिन में भी आपके स्किन अलरी थोड़ी ओली हो इंग्रीडियनसि बिलकुल नाच्रल में जितने हैं म statesazz जाखें को कि बिल्बुक्षी को में सई खाजियत इस पॉर्टिकिलर क्रीम में है तो यह क्रीम आप जरूर ट्राइक करें अगर आपके सिकेंड राय है तो अगर आपकी नॉर्मल टो ड्राय सकेन है तब ही आप यह मल्टि वाइटमिन नाइट क्रीम यूज कर सकते हैं मैंने अपनी बहुत सारे वीडियो में आप सबको recommend किया है कि oily skin के लिए aloe vera gel से better और कुछ भी night cream नहीं होती है इसलिए मैं यहां आपको good vibes की यह जो aloe vera gel है यह recommend करूंगी as night cream अगर आपके skin oily है तो क्योंकि इसमें सिर्फ aloe vera gel नहीं है उसके अलावा भी बहुत सारे दूसरे natural ingredients है कि आपके skin को overnight heal करेंगे और जो भी दिन बार में damage आपके skin में हुआ है उन सबको ठीक करेंगे और साथ ही साथ आपके skin को बहुत ही अच्छे से deeply nourish या फिर moisturize करेंगे बिलकुल भी आपको चिपचिपापन या तेल सा बिलकुल भी नहीं लगेगा तो अगर आपके skin oily है तो आपको good wipes का ये aloe vera gel try करना चाहिए as night cream और अगर आपके combination skin है या फिर normal to oily skin है तो भी आप ये aloe vera gel as night cream यूज कर सकते हैं आप में से बहुत सारे लोग पूछते हैं कि इस skin whitening के लिए कोई cream बताईए तो मेरे पास good wipes की ये एक बहुत ही अच्छी coconut cream है जो कि skin whitening और skin brightening के लिए बहुत अच्छी है और अभी फिलहाल मैं इसे ही यूज कर रही हूँ as day cream और मुझे इसके results बहुत ही अच्छे लगे क्योंकि इसमें जितने ingredients है almost सारे वही ingredients है जो कि आपके skin के जो complexion होता है उसे enhance करता है मतलब आपके skin को fairer बनाता है और साथी साथ अगर आपके skin dry है तब भी आप इसे बिलकुल आसानी से लगा सकते है बिना किसी tension के और अगर आपके skin oily है तब भी आप इसे बहुत ही आसान लाइट लाइट साफील होता है चिपचितापन या ऐसा कुछ भी बिलकुल नहीं लगता है skin में अगर किसी भी तरीके का damage हो चाहे वो blemish हो जाही हो या कोई भी dark spot हो उसे ब्राइटा करने के लिए भी यह जो coconut cream है यह बहुत ही अच्छी है skin को soft and supple बनाती है और बिलकुल enhancement cream बहुत ही अच्छी होगी क्योंकि यह skin में naturally glow add करती है और बहुत ही जाधा shiny बनाती है skin को क्योंकि almost इसके सारे ingredients ऐसे हैं जो कि अगर आपको sun से कुछ भी damage होआ है तो उसे ठीक करते हैं और उसे treat करते हैं और साथी साथ skin को बहुत ही अच्छी से हाइडरेट करते हैं इसल अलावेरा face cream जो कि soothing cream है तो बेसिकली यह जो क्रीम है यह बहुत ही जादा watery या फिर आपी कह सकते हैं बहुत ही जादा पतली सी है। मतलब skin में बहुत ही अच्छे से अभी बहुत ही अच्छे से डिजॉल्व हो जाती हैं मतलब जैसे ही आप इसे अपने skin पर रखते हैं यह तो आपको त्राइ करना चाहिए रही है कि रहे है? इट लास्ट मेरे पास विक्या साफ कासटा पिस्त थे यह अच्छा है तो इन ती ऊढ़ना चे टी बाइज पनीर को खोंड़ है तो भी इसी कि अभी शरी ऑफिक मतने और अपनाव केंहिवे के लिए फच्छा मिशनी कम से अगर आपको एक एक चाह्ची करें की एक एक अचषी क्रीम की तलाश में हैं तो और आप कुई यूसके कर शक्या फिक लिए था अप्लाइक करेंगे तो एक एक च्लौतीस क्रीम और यह कहुंगी कि अगर अगर को एंटी तो आप इसे as day cream or as night cream भी यूस कर सकते हैं तो यह बेसिकली कौन सी क्रीम है वाइटमिन ए नुरिशिंग पेस्ट क्रीम गुड़ वाइप्स की बहुत ही ज्यादा अच्छी है अगर आप 28 प्लस है तो आपको यह जरू ट्राय करना जाहिए मेरे पास अभी फिलाल इतनी ही क्रीम थी जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी अभी आगे मैं सोचा है कि मैं सिर्फ स्किन वाइटनिंग के लिए आपके साथ कुछ कुछ क्रीम शेयर करूं और भी दूसरे भी skincare प्रोडटक्स में आपके साथ शेयर करूंगी जिने ये डाउट हो कि उने कौंसी क्रीम यूस करना चाहिए और कौंसी हैं और खासकर अफॉर्डबल क्रीम की घलाशो उन फ्रेंड्स के साथ आप यह वीडियो जरूर शेयर करें और अगर आप मेरे चानल पर न्यू है तो मेरे चानल को सब्स्राइब जरूर करें निक्स वीडियो मिलते हैं बाई बाई